हेलो एंड welcome. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे इंटरनेट के बारे में। इंटरनेट आप सभी यूज करते हो, लेकिन इंटरनेट के पीछे बहुत सारी कहानियां हैं जो आपको जाननी है। इंटरनेट कैसे वजूद में आया, हिस्ट्री हम देखेंगे आज। और हम आज देखेंगे कि इंटरनेट ज़्यादा वायर्ड होता है, ऑप्टिकल वायर्स के थ्रू इंटरनेट चलता है। वायरलेस तो बहुत कम होता है, ओनली वन परसेंट वायरलेस होता है। वायर्ड 99%, अप्रॉक्सीमेटली 99% बोला जाता है नेटवर्क है। अब हम देखेंगे आगे। इंटरनेट का फादर कौन? विंट सर्फ। इंटरनेट कब से आया दुनिया में? 1960s में। 1960s में भी एग्जैक्ट डेट बताइए, 1969। इंटरनेट की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल नेटवर्क या वर्ल्ड वाइड नेटवर्क। नेटवर्क क्या होता है? एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर के साथ बात करता है, इसको बोलते हैं नेटवर्क। हाँ हाँ, दो ही नहीं हो सकते, बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन याद रखना नेटवर्क होता है दो या दो से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा कंप्यूटर्स या डिवाइसेस जब कम्युनिकेट करे उसको बोलते हैं नेटवर्क। जैसे कि तीन है यहां पे कंप्यूटर्स कम्युनिकेट कर रहे हैं, नेटवर्क। दो है यहां पे कंप्यूटर्स कम्युनिकेट कर रहे हैं, नेटवर्क। एक ही कंप्यूटर नेटवर्क नहीं बनाता। हाँ हाँ, इसके साथ ये कंप्यूटर, ये कंप्यूटर, ये कंप्यूटर, ये कंप्यूटर, ये कंप्यूटर कम्युनिकेट करे, ये बना तीसरा नेटवर्क। ये एक नेटवर्क पांच छह कंप्यूटर्स का, ये नेटवर्क दो कंप्यूटर्स का, ये नेटवर्क जब आपस में मिलते हैं, नेटवर्क्स जब आपस में नेटवर्क बनाते हैं, नेटवर्क्स जब आपस में कम्युनिकेट करते हैं, उसको बोलते हैं इंटरनेट। इंटरनेट है नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स। नेटवर्क्स का भी नेटवर्क है इंटरनेट, बहुत बड़े लेवल पे है, इसीलिए इंटरनेशनल नेटवर्क या वर्ल्ड वाइड नेटवर्क, जिसमें बहुत सारे नेटवर्क ऑफ नेट नेटवर्क्स हैं। इंटरनेशनल में तो होंगे ही बहुत सारे network of networks, world wide में तो होंगे ही बहुत सारे नेटवर्क्स ऑफ नेटवर्क। अब जानना क्या है, फादर कौन, कब आया, exact date, international network, world wide network है ये इंटरनेट, या इंटरनेट है नेटवर्कों का भी नेटवर्क्स। अब इंटरनेट है largest wide area network. Networks के भी टाइप है जो हम आगे पढ़ेंगे आईटी में। याद रखना आईटी के बहुत सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कवर हो गए, क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो टर्म्स आपके सिलेबस में हैं वो टर्म्स आपके इंटरनेट से, ईमेल से, वायरस से, एंटीवायरस से, पीडीएफ से और बाकी जगहों से मिलती हैं। तो काफ़ी चीज़ें आपके ऑलरेडी कवर हैं, लेकिन हाँ वैन मैन वैन हमें वहां पे पढ़ना है।
वैन, मैन, लैन आपको पढ़ना है वहां पे, तो यहां पे मैं सिर्फ इतना बताऊंगा। वाइड एरिया नेटवर्क वो नेटवर्क होता है जो बहुत बड़ा होता है, ज्यादा एरिया में फैला हुआ होता है, वाइड एरिया में फैला हुआ होता है वाइड एरिया नेटवर्क। और वाइड एरिया नेटवर्क्स में बहुत सारे नेटवर्क्स हैं, लेकिन हां वाइड एरिया नेटवर्क का सबसे बड़ा नेटवर्क, सबसे बड़ा wide area network, largest wide area network है इंटरनेट। सवाल अगर आए कौन है सबसे बड़ा wide area network in the world? Internet. कौन है नेटवर्क सब network? Internet. World wide internet, international internet. Okay, internet जो है ज्यादातर वायर्ड होता है। हालांकि आपको लगता है इंटरनेट वायरलेस है, ना ना ना, क्योंकि आपके मोबाइल में कोई वायर तो है नहीं बाहर इंटरनेट की के साथ जो उसको जोड़े। लगता है आपको इंटरनेट वायरलेस है, लेकिन इंटरनेट वायर्ड है। कैसे समझेंगे? सिंपल प्रोसीजर से मैं आपको समझाऊंगा। पहले सिंपल प्रोसीजर, आप हो, आप यूट्यूब चलाना चाहते हो, फेसबुक चलाना चाहते हो, अमेजॉन चलाना चाहते हो, कुछ भी चलाना चाहते हो आप। आपने एंटर किया, आप चाह रहे हो कि फेसबुक, आप चाह रहे हो यूट्यूब से कुछ वीडियो देखूं, तो आपका जो ये एंटर जो आपने किया, ये कमांड, ये डाटा आपका जाएगा वायरलेस मीडियम के जरिए सेल टावर में जाएगा। आपने जो ये क्लिक किया, आपका ये इंफॉर्मेशन वायरलेस मीडियम के जरिए सेल टावर पे चला जाएगा। सेल टावर से ये वायरलेस नहीं होगा, सेल टावर से ये वायर्ड होता है, ऐसे जमीन में, ग्राउंड में। आप याद रखना, इंटरनेट वायर्ड सिर्फ समंदर में नहीं होते वायर्ड, ना ना ना, बहुत ज्यादा जमीनों के नीचे भी वायर होते हैं। टावर्स को आपस में कौन मिलाता है? वायर्ड सिस्टम जमीन के नीचे होता है वो। सेल के, मोबाइल के टावर होते हैं ना भाई, उनको आपस में कौन मिलाता है? जमीन के नीचे, जमीन के नीचे वायर होते हैं। अब इस बात को समझो, आपने क्या किया, आपने बोला मुझे यूट्यूब से वीडियो देखना है, आपका जो ये इंफॉर्मेशन है वो जाएगा ये टावर में, सेल टावर में। सेल टावर से वायर्ड, यहां तो वायरलेस है, सेल टावर से वायर जाती है नीचे ग्राउंड से, ग्राउंड से जाएगी, फॉर एग्जांपल दूसरे सेल टावर में नहीं जाएगी, नहीं तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है ये, जाती है ग्राउंड से और फिर नीचे समंदर से, समंदर से जाएंगी तो इसको बोलेंगे यहां पे सब मैरीन केबल। यहां पे जो केबल होती है उसको बोलते हैं अंडरग्राउंड केबल। क्या बोलते हैं भाई? यहां पे जो ग्राउंड के नीचे होते हैं ना केबल, उसको बोलते हैं अंडरग्राउंड केबल। समंदर के नीचे जो केबल होती है उसको क्या बोलते हैं? Submarine cable. Okay, ये केबल जो होती है सबमरीन केबल, अंडरग्राउंड केबल, ये जाती है डाटा सेंटर के पास। डाटा सेंटर एक ऐसा सेंटर होता है जहां पे बहुत सारे सर्वर्स होते हैं। सर्वर क्या है? बहुत बड़ा कंप्यूटर जो कि जो कि सर्व करता है आपको, यूट्यूब देता है, फेसबुक देता है आपको। आप कौन हो? आपका कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल, आपका ये माना जाता है क्लाइंट। सर्वर क्या है? जो आपको सर्विस देता है, यूट्यूब की सर्विस, फेसबुक की सर्विस, अमेजॉन की सर्विस, इन बहुत सारी सर्विसेज, ठीक है, ओके। बहुत सारे सर्विसेज मिलके बनाते हैं डाटा सेंटर, ये भी याद रखना। ज्यादातर डाटा सेंटर्स कहां पे हैं? यूएसए में। हाँ हाँ, बहुत जगहों पे हैं, लेकिन ज्यादातर डाटा सेंटर्स कहां पे हैं? यूएसए में है, याद रखना। एक सेकंड, ओके, एक सेकंड, एक सेकंड, इसको ठीक करूंगा। ओके, अब हम आगे चलेंगे। देखो मेरे भाई, <clears throat> USA में बहुत सारे डाटा सेंटर्स हैं, लेकिन बाकी कंट्रीज में भी है। यूएसए में क्यों है ज्यादा, ये मैं आपको आगे बताऊंगा हिस्ट्री में। अब सेल टावर, मोबाइल से सेल टावर में चला गया, वायरलेस, सेल टावर से वायर्ड, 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 ये है अंडरग्राउंड केबल, ये है सबमरीन केबल। जो एक केबल होती है ना यहाँ पे वायर, वायर्ड वाली, ये लाइट पल्सेस कैरी करती है। लाइट पल्सेस मतलब लाइट वेव्स में डाटा ये कैरी करती है, लाइट, लाइट में ये डाटा कैरी करती है। ऑप्टिकल फाइबर केबल्स इसको बोलते हैं, ऑप्टिकल फाइबर केबल्स इसको बोलते हैं। ऑप्टिकल फाइबर आपने शायद फिजिक्स में पढ़ा होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से डाटा बहुत जल्दी आगे जाता है, लॉसेस बहुत कम होते हैं, लाइट यूज होती हैं for the transfer of data. बहुत आसान है, आपको ये फिजिक्स में अच्छी तरह पढ़ना होगा, या तो आपने पढ़ा भी होगा। तो आपको जानना क्या है कि लाइट पल्सेस में ये चलती है इंफॉर्मेशन, यहां से यहां, यहां से यहां। ओके, अब इंडिया की अगर बात करें, अगर पहले वर्ल्ड में देखें सबमरीन, सबमरीन केबल्स अगर वर्ल्ड की पहले देखें, देखो वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में कंटिनेंट्स को जोड़ती हैं ये केबल्स। देखो केबल्स जोड़ती हैं, ये केबल्स जो कॉन्टिनेंट्स को आपस में जोड़ते हैं, इसके लिए भी कुछ कंपनीज होती हैं जो काम करती हैं, उनको बोलते हैं टायर वन कंपनीज, जो कंट्री टू कंट्री या कंटिनेंट टू कंटिनेंट आपस में जोड़ते हैं, उनको बोलते हैं टायर वन कंपनीज। वो हम आगे देखेंगे, लेकिन आप इतना देखो ना, हम इंडिया में यहाँ पे हैं, कहाँ पे, यहाँ पे है ना, हाँ यहाँ पे है इंडिया में। अब यहाँ पे हम इंडिया में, हम देखो आप, आप, आप यूएसए से क्या बोलते हैं इसको, यूट्यूब, यूट्यूब सर्वर यहाँ पे है। आप यहाँ से जाते हो, समंदर से इंफॉर्मेशन जाती है, समंदर से, समंदर से फिर जाती है। तो सबमरीन केबल्स इनको बोलते हैं, समंदर वाली केबल्स को, या इनको बोलते हैं ऑप्टिकल फाइबर केबल्स। अब आगे चलते हैं।
इंडिया की अगर बात करें तो कौन कौन सी जगह पे है ये सबमरीन केबल्स? मुंबई में है, कोचिन में है, चेन्नई में है, त्रिवेंद्रम में है, और भी कुछ जगह है जहां पे है, लेकिन मुंबई, कोचिन, चेन्नई, त्रिवेंद्रम आपको याद रखना है। अभी इंस्टॉलमेंट और जियो ने खासकर 2016-17 से काम स्टार्ट किया। पहले तो जियो नहीं करता था, पहले तो जियो कंट्री के अंदर काम करता था, वो सबमरीन वाले काम नहीं करता, लेकिन 2016 के बाद बाद वो थोड़ा सा थोड़ा सा काम करना स्टार्ट कर रहा है। लेकिन अभी भी एक कंपनी है इंडिया की जिसका मैं नाम लूंगा आपको, वो अभी भी टॉप पे है यहां पे सबमरीन केबल्स में। जियो, एयरटेल वेयरटेल कुछ नहीं है, एक कंपनी है, बताऊंगा वी एस एन एल, सुनाऊंगा अभी, एक सेकंड रुको। देखो अब Mumbai, Cochin, Chennai, Trivandrum <clears throat> India connected है सबमरीन केबल से। लेकिन एक मसला है, कैसे पता आपको कि यूएसए ही जाना है, डाटा सर्वर यूट्यूब में ही जाना है? कैसे पता इस सर्वर को कि सिर्फ आपको ये प्रोग्राम दिखाना है यूट्यूब पे? कैसे पता चलता है एक क्लाइंट को और सर्वर को आपस में कि हमें एक दूसरे को ही इंफॉर्मेशन शेयर करनी है? कैसे पता चलता सर्वर को सिर्फ आपको ये मूवी दिखानी है यूट्यूब से? कैसे पता चलता आपको कि यूट्यूब से यहीं पे चला गया? ये कैसे पता चलता है खासकर सर्वर को, क्योंकि सर्वर का काम है ये थोड़ा सा। कैसे पता चलता है? देखो ये सारा कुछ एड्रेस से पता चलता है। जैसे आपका घर का अगर मुझे एड्रेस पता हो तो मैं आपके घर आ सकता हूं, है ना? इसी तरह डिवाइसेस का एड्रेस भी होता है, हर डिवाइस का एड्रेस होता है, हर मोबाइल का एड्रेस होता है, हर डिवाइस का एड्रेस होता है। उस एड्रेस को बोलते हैं internet protocol address, IP address. इसका भी आईपी एड्रेस है। सर्वर जो बहुत बड़ा कंप्यूटर है वो भी तो डिवाइस है, कंप्यूटर है, उसका भी आईपी एड्रेस होता है। जब आप यहां से यूट्यूब ढूंढना चाहते हो तो असल में आप रिक्वेस्ट भेजते हो उस आईपी एड्रेस पे। जब ये आपको यूट्यूब से मूवी देता है तो ये असल में आपके इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस पे भेजता है इंफॉर्मेशन, आईपी एड्रेस। और भी बहुत सारे प्रोटोकॉल्स रेस्पॉन्सिबल है, खास प्रोटोकॉल उन सब में भी है टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल्स हम अलग से पढ़ेंगे। आपके जो ये टर्म्स हैं ना IT related, वहां पे हम बहुत सारे प्रोटोकॉल्स पढ़ेंगे। ईमेल के रिलेटेड प्रोटोकॉल्स होते हैं, पीडीएफ के रिलेटेड प्रोटोकॉल, इंटरनेट के रिलेटेड बहुत सारे प्रोटोकॉल्स हैं, वो हम पढ़ेंगे। लेकिन याद आपको क्या रखना है फिलहाल, सब प्रोटोकॉलों का बाप जो है इंटरनेट के मामले में वो है TCP IP. Full form transmission control protocol, internet protocol. अगर नहीं आई फुल फॉर्म याद रखना तो कोई बात नहीं, आगे हमें पढ़ना है IT के अंदर ये transmission control protocol, internet protocol. ये क्या करता है इंटरनेट प्रोटोकॉल? एड्रेस देता है। इंटरनेट प्रोटोकॉल की फुल फॉर्म बताइए ना, इंटरनेट प्रोटोकॉल की फुल फॉर्म बताए ना, आईपी, सॉरी आईपी एड्रेस है ये, आईपी मतलब आईपी एड्रेस मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है वो क्या है? एड्रेस बताता है, एड्रेस। ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल क्या है? ट्रांसमिशन कराता है पैकेट्स की फॉर्म में, स्मॉल पैकेट्स की फॉर्म में। ये हमें आगे पढ़ना है, फिलहाल समझो, फिलहाल समझो। मैं तुमसे बात करता हूं, करता हूं ना, लेकिन कुछ सेट ऑफ रूल्स होने चाहिए जिससे मैं आपसे बात करूं, आप सबसे। कैसे? आप सबको और मुझे एक भाषा आनी चाहिए, आप सबको पहुंचाने के लिए कोई मीडियम होना चाहिए, ठीक है ना। तो बहुत सारी ऐसे प्रोटोकॉल्स हैं, रूल्स हैं जो मुझे फॉलो करने हैं। लैंग्वेज मतलब जो आपको समझ आनी चाहिए, और बहुत सारी बातें हैं, मुझे ऑडिबल होना चाहिए, लाउड बोलना है मुझे, तब आपको ये मेरी बातें आप तक पहुंचेंगी। इसी को बोलते हैं प्रोटोकॉल्स फॉलो करने हैं। इंटरनेट को भी set of rules, protocols follow करने पड़ते हैं, वो हम पढ़ेंगे। उसमें से T C P I P, I P बहुत अच्छा प्रोटोकॉल है, इतना याद रखो। इंटरनेट के पीछे हमें तो लगता है कि कुछ किया नहीं, लेकिन इसके पीछे रूल्स लगते हैं। कैसे जाएगा यहां पे, पैकेट्स की शक्ल में वापस आएगा, zero one zero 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 one की शक्ल में आएगा, फिर यहां पे 00001 को जोड़ेंगे, फिर आपके मोबाइल में मूवी चलेगी। इस मूवी के चलने के पीछे सेट ऑफ रूल्स होते हैं, प्रोटोकॉल्स होते हैं। सेट ऑफ रूल्स मतलब प्रोटोकॉल्स। अच्छा, इंडिया के बारे में खास बात यह है कि second most internet users India में है। सबसे पहले कहां पे? चाइना में है। क्यों? पॉपुलेशन ज्यादा वहां, दूसरे नंबर पे यहां। जितनी ज्यादा पॉपुलेशन उतने ज्यादा सब्सक्राइबर्स इंटरनेट के, उतने ज्यादा इंटरनेट के यूजर्स होते हैं। ओके, अब एक बात याद रखना, आप बोलोगे सर आपने बोला कि आप भी यूट्यूब का आईपी एड्रेस होता है, हम तो कभी आईपी एड्रेस देते नहीं, और आईपी एड्रेस तो ऐसे होता है two zero eight one three six five seven nine three two five four two six one. YouTube को ऑन करने के लिए आपको यह खोलना पड़ेगा। सर हमने तो कभी ऐसा किया नहीं, आप तो बोल रहे हो कि यूट्यूब में ही जाने के लिए हमें यहां से एड्रेस देना पड़ेगा। सही है, आप एड्रेस देते हो, लेकिन उसको बीच में कोई कन्वर्ट करता है उसके आईपी में। समझाऊंगा मैं ये वाली बात आपको, समझो इसको। आपका आईपी पे एड्रेस आपके मोबाइल में पता है कैसा होगा? 308 ऐसा होगा। चेक करना अपने मोबाइल में ऐसा कुछ एड्रेस होगा तो ठीक है, सर्वर को पता चलता है कौन सा एड्रेस है, ठीक है। लेकिन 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 आपकी बात, आपको कैसे पता चलता है यूट्यूब का क्या एड्रेस है? जैसे कि यूट्यूब का आईपी एड्रेस पता है क्या है यूट्यूब का? 2806515323 8, एग्जांपल दे रहा हूं। तो यूट्यूब का ये आईपी एड्रेस है। कभी आपने इसको डायल किया यूट्यूब को ऑन करने के लिए, यूट्यूब से डाटा लाने के लिए, यूट्यूब से इंफॉर्मेशन लाने के लिए? कभी आपने इसको यूज किया? मत किया। लेकिन हां, आप क्या करते हो, आप डायरेक्ट डोमेन नेम देते हो, यूट्यूब देते हो, तो यूट्यूब खुलता है।
फेसबुक डोमेन नेम देते हो तो फेसबुक खुलता है, अमेजॉन डोमेन नेम देते हो तो अमेजॉन खुलता है, ठीक है ना, फ्लिपकार्ट डोमेन नेम देते हो तो फ्लिपकार्ट खुलता है। तो आप डोमेन नेम्स देते हो, वहां पे वो साइट खुलती है। ये कैसे पॉसिबल है? देखो सर, आप तो डोमेन नेम देते हो यूट्यूब, फेसबुक वगैरह वगैरह, लेकिन डोमेन नेम को कन्वर्ट किया जाता है इनटू आईपी एड्रेस। वो कौन करता है? Domain name server. आप क्या देते हो? डोमेन नेम, लेकिन उस डोमेन डोमेन नेम को ट्रांसलेट किया जाता है इनटू आईपी एड्रेस, तब जाके इंटरनेट को पता चलता है कौन से सर्वर का ये एड्रेस है। यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टा है, फ्लिपकार्ट है, क्या है? इंटरनेट को एड्रेस के बगैर तो पता नहीं चलने वाला। आप तो यहां से सिर्फ डोमेन नेम देते हो यूट्यूब, लेकिन वो डोमेन नेम कन्वर्ट किया जाता है, ट्रांसलेट किया जाता है वो domain name into IP address. जैसे कि डोमेन नेम है यूट्यूब डॉट कॉम, आप ये दबाते हो, लेकिन एक ऐसा है डीएनएस जिसको बोलते हैं, जो कि आपका ये डोमेन नेम ट्रांसलेट करता है इनटू आईपी एड्रेस, और आईपी एड्रेस जब ट्रांसलेट होता है तो इंटरनेट को अच्छी तरह पता चलता है कि कौन सा सर्वर किसके पास है। मुझे पता है इंटरनेट के ऊपर हुक्म किसका है, इंटरनेट को ओन कौन करता है, इंटरनेट के ऊपर पावर किसका है? मैं बताऊं, किसी का नहीं है। ये डिस ये डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है, सेंट्रलाइज्ड सिस्टम नहीं है। ये किसी एक के पास पावर नहीं है। ये भी मैं आगे आपको समझाऊंगा। देखो सर, यहां तक ठीक समझ आया कि आप तो डोमेन नेम देते हो यूट्यूब, फेसबुक, उसको कन्वर्ट किया जाता है into IP address of YouTube, IP address of Facebook, IP address उसका वो कौन करता है? डोमेन नेम सिस्टम या डोमेन नेम सर्वर करता है। क्या करता है ये? ट्रांसलेट करता है ये डोमेन नेम को into internet protocol address, IP address. Okay, यहां तक समझ आया? अब याद रखना, वैसे इंटरनेट को कोई ओन नहीं करता है, कोई ओनर नहीं है, लेकिन फिर भी एक अथॉरिटी है जिसको टॉप माना जाता है, लेकिन हां सब कुछ उसके हाथ में नहीं है। भाई ये डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है। एक कंप, एक नेटवर्क, दूसरी कंट्री का नेटवर्क, तीसरी कंट्री का नेटवर्क, वो सारी कंट्रीज का नेटवर्क, उधर का नेटवर्क, इधर का नेटवर्क आपस में मिलता है तभी तो इंटरनेट बनता है। किसी एक के हाथ में ये नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज तो आपस में कनेक्ट होते हैं तब जाके मिलता है। तो पावर किसी के हाथ में नहीं है। लेकिन फिर भी अगर सवाल आए टॉप अथॉरिटी कौन है इंटरनेट में, तो आप इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम लेना, ICANN, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. ये कहां पे है? लॉस एंजल्स यूएसए में। लॉस एंजल्स के साथ इंटरनेट का अब काफी अच्छा नाता है। लॉस एंजल्स यहां पे भी, लॉस एंजल्स बहुत जगह आपको मिलेगा। लॉस एंजल्स के साथ बहुत बड़ा नाता है, इसलिए इसलिए लॉस एंजल्स आप याद रखना, यूएसए, लॉस एंजल्स, वहां पे है एक बॉडी जो कि टॉप अथॉरिटी है इंटरनेट के मामले में, और उस बॉडी का नाम क्या है? ICANN, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. Okay, याद रखा। अब हम आगे चलेंगे। अब आपको आगे कुछ जानना है, बहुत अच्छा है, बहुत आसान है। देखो सर, इंटरनेट तो होता है नेटवर्क का नेटवर्क, मगर इंट्रानेट भी एक टर्म है, एक्स्ट्रा नेट भी एक टर्म है। क्या है ये? देखो, हमारा एक इंस्टीट्यूशन है, एक यूनिवर्सिटी है, मान लेते हैं यूनिवर्सिटी है। यूनिवर्सिटी के अंदर डिपार्टमेंट्स ने आपस में कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन शेयर की, यूनिवर्सिटी के अंदर ही सारा काम हुआ, इसको बोलते हैं इंट्रानेट। या एक बहुत बड़ा बैंक है, उसके अंदर बहुत सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड होते हैं, होते हैं कनेक्टेड आपस में, उसको बोलते हैं इंट्रानेट। उनके कम्युनिकेशन को बोलते हैं इंट्रानेट, उनके कम्युनिकेशन को बोलते हैं इंट्रानेट। मगर एक बैंक के बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, बहुत सारे पार्टनर्स होते हैं एक यूनिवर्सिटी के, बहुत सारे पार्टनर्स होते हैं, बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, बहुत सारे सब यूनिट्स या सब पार्ट्स होते हैं। उनके साथ भी तो कम्युनिकेट करना पड़ेगा इस मेन बॉडी को, मेन ऑर्गेनाइजेशन को। जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि यहाँ पे एक ब्रांच है, यहाँ पे दूसरा डिपार्टमेंट ब्रांच है, तो बात करनी तो पड़ेगी आपस में, कम्युनिकेट तो करना पड़ेगा अपने ब्रांच के साथ, कितना पैसा आया, कितना पैसा गया। तो जो कम्युनिकेशन ब्रांचेस आपस में करते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के बगैर उसके रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस करते हैं, उसको बोलते हैं एक्स्ट्रानेट। एक्स्ट्रानेट में बहुत सारी बॉडीज आपस में कनेक्ट होके बातचीत करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन हाँ फिर भी ये इंटरनेट नहीं है, ये अभी भी प्राइवेट ही है, ये आपस में कनेक्टेड है, ये इसी के ब्रांचेस है, ये इसी के डिपार्टमेंट्स है, ये इसी के सब पार्ट्स हैं, तो ये सारा प्राइवेट ही है। इंटरनेट क्या है? जब ये नेटवर्क दूसरे नेटवर्क, तीसरे नेटवर्क, पूरी दुनिया में ग्लोबल लेवल पे बात करे, वो है इंटरनेट। इतना याद समझ आया? इंट्रानेट छोटा, देखो पहले इंटरनेट आता है, इंट्रा, फिर एक्स्ट्रानेट, फिर इंटरनेट। इंटरनेट सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा नेटवर्क इंटरनेट ही है। ओके, अब आपको ये चीज आपको जाननी है, यहां से समंदर से जो कंपनीज लाती है इंफॉर्मेशन सबमरीन केबल्स के जरिए, उनको बोलते हैं टायर वन कंपनीज। क्या बोलते हैं? Tier one companies. वो कंट्री को कंट्री के साथ जोड़ते हैं या कंटिनेंट को कंटिनेंट के साथ जोड़ते हैं। शॉर्ट में कंट्रीज को कंट्रीज के साथ जोड़ते हैं, कंटिनेंट्स को कंटिनेंट्स के साथ जोड़ते हैं। शॉर्ट में टायर वन कंपनीज।
टायर टू कंपनीज ऐसी कंपनीज होती हैं जो एक इंडिया की ही बात करें, कंट्री को स्टेट के साथ जोड़े। इंडिया के अंदर जो कंट्री है उसके अंदर जो स्टेट्स हैं, कंट्री को स्टेट्स के साथ जोड़े। और होता है टायर थ्री। टायर थ्री मतलब जो एक स्टेट जे एंड के को जोड़े, मतलब जे एंड के के अंदर स्टेट के अंदर सिटीज को जोड़े। शॉर्ट में सवाल अगर आए टायर वन कंपनी कौन सी कंपनी होती है, कभी-कभी इसको बोलते हैं टायर वन नेटवर्क भी। अब याद रखना, टायर वन नेटवर्क के लिए टायर वन कंपनी होती है। और टायर वन कंपनी क्या का क्या काम है? कंटिनेंट टू कंटिनेंट या कंट्री टू कंट्री बिछाना वायर सिस्टम या कम्युनिकेशन कराना। टायर टू कंपनी क्या होती है? टायर टू नेटवर्क के लिए ये होती है। और क्या होता है ये? कंट्री के अंदर स्टेट्स को जोड़ना, कंट्री टू स्टेट, ठीक है, कंट्री टू स्टेट लेना डाटा, कंट्री टू स्टेट लेना डाटा, जिसमें जियो, एयरटेल, वोडाफोन, बीएसएनएल ये सब आते हैं। टायर थ्री कंपनीज क्या है? स्टेट टू स्टी, स्टेट से सिटी तक डाटा को लेना। तो इसमें वर्जिन मोबाइल आता है, जिम मोबाइल आता है, हेल्थ वे आता है, बूस्ट मोबाइल आता है। अक्सर इनका काम होता है टावर्स को लगाना, लेकिन हाँ, लेकिन हाँ ये भी काम लेती है कभी-कभी टावर्स को लगाने में। तो ये भी टायर थ्री कंपनीज की तरह बिहेव करती है कभी-कभी। इसमें कोई सवाल नहीं आने वाला, इसमें कोई सवाल नहीं आने वाला। सवाल आएगा तो आएगा टायर वन कंपनी से, क्योंकि यहां से सवाल अक्सर आते हैं। टायर वन कंपनी जो है वो आपको याद रखना है, A T A T, Century Link, Verizon, ये सारी यूएस की कंपनीज हैं, टायर वन कंपनीज, मतलब जो ये समंदर में बिछाती हैं केबल्स, टायर वन कंपनीज वही होती हैं। इंडिया की एक टायर वन कंपनी है जिसका नाम है वीएसएनएल। वीएसएनएल का बीएसएनएल नहीं पढ़ना, वीएसएनएल से विदेश है, विदेश संचार निगम लिमिटेड। भारत संचार निगम, निगम लिमिटेड ये नहीं है, उसके साथ कोई कनेक्शन है नहीं इसका। विदेश संचार निगम लिमिटेड वीएसएनएल, ये एक ऐसी कंपनी है जो कि, जो कि इंडिया से टायर वन कंपनी है। यह सवाल आ सकता है, कंफर्म आ सकता है। इंडिया से जो टायर वन कंपनी है वो है वीएसएनएल। यही इंडिया की सबसे बड़ी है और बहुत टाइम तक ये ओनली ही थी। बीएस ये जियो ने 2016 के बाद में थोड़ा थोड़ा, लेकिन अभी भी उसको वो स्टेटस नहीं मिला, लेकिन हाँ जल्दी मिलने वाला है क्योंकि वो बहुत तेजी से काम कर रहा है इस पे जियो, ठीक है। अब याद रखना वीएसएनएल जो है, विदेश संचार निगम लिमिटेड जो है, आजकल ये कंपनी नहीं है, आजकल इस कंपनी को बोला जाता है, ये हुई है किसमें ट्रांसफॉर्म, टाटा कम्युनिकेशंस में। तो ये अभी कर टाटा, ये आजकल टाटा कम्युनिकेशंस बन गई है। ओके, अब हम आगे चलेंगे।
हिस्ट्री क्या है इंटरनेट की? देखो भाई बहुत आसान है। 1969 में या 99, अच्छा 1969 में इंटरनेट की शुरुआत हुई और इंटरनेट की शुरुआत हुई आरपा नेट से, और आरपा नेट 1969 में आया, 1990 में क्लोज हुआ। क्लोज कब हुआ आरपा नेट? यहां से भी सवाल बहुत बार आए हुए हैं। एसएससी ने 4-5 बार पूछा होगा कब ये आरपानेट बंद हुआ, कब खुला, तो याद रखना इंपॉर्टेंट है ये डेट, नहीं तो मैं ज्यादा डेट्स पे ध्यान नहीं देता हूं। आरपानेट की शुरुआत, आरपानेट का बंद होना, ठीक है। आरपानेट आया और आरपानेट यहां पे डिकमीशन हो गया, डिकमीशन मतलब खत्म हो गया, ठीक है, बंद हुआ, क्लोज हुआ। अब याद रखना हिस्ट्री, पहले इंटरनेट की शुरुआत होती है आरपानेट से 1969 में, क्या होता है, कैसे होता है, वो सारी कहानी जानो। Advanced research project agency ARPA, advanced research project agency, लेकिन आजकल ये कंपनी का नाम हुआ है किसमें, डार, डी ए आर पी ए में, defence advanced research project agency. लेकिन आज की बात छोड़ते हैं, पहले बात करते हैं पहले इस कंपनी का नाम क्या था। एक कंपनी थी एडवांस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी, ये एक फेडरल एजेंसी थी, मतलब गवर्नमेंट कंपनी थी, यूएसए की गवर्नमेंट कंपनी थी। फेडरल का मतलब गवर्नमेंट कंपनी, शॉर्ट में, प्राइवेट नहीं। Advanced research project agency ARPA, ARPA, इसी एआरपीए ने, advanced research project agency ARPA ने आरपा नेट बनाया, और आरपा नेट के बारे में यहां पे मैं बात करूंगा। आरपा नेट मतलब एडवांस्ड प्रोजेक्ट रिसर्च एजेंसी, जो ये कंपनी है, नेट मतलब नेटवर्क। आरपा नेट की फुल फॉर्म क्या है? Advanced project research agency network, इसी कंपनी के नाम पे है ये। ओके, ये आरपा जो है एडवांस्ड प्रोजेक्ट रिसर्च एजेंसी, आज ये बना है DARPA, defence advanced research project agency. आज वो आरपा नहीं आपको मिलेगा, आज मिलेगा डारपा। सवाल अगर आएगा किसने आरपा नेट को बनाया था, आपको लिखना है आरपा ही, advanced research project agency, ARPA ही लिखना है। अगर सवाल आए वो आरपा आज क्या है, आपको लिखना है डारपा। आज आपको लिखना है वो आरपा का नाम क्या है, आज आपको लिखना है DARPA, defence advanced research project agency. Okay, अच्छा, अब आरपा जो है उसने आरपा नेट बनाया। क्या था ये आरपा नेट? पहला ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क, पहली बार इंटरनेट वजूद आरपा नेट से ही आया। पहली बार ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क, वो नेटवर्क जिसमें पैकेट्स में आप टर्नस, पैकेट्स मतलब देखो मुझे आपको ये पेज भेजना है, पैकेट होता है पहले ये पार्ट फिर ये पार्ट, जीरो और वन की शक्ल में, जीरो और वन की शक्ल में, जीरो और वन की शक्ल में। छोटे छोटे पैकेट्स इसी को बोलते हैं और इंटरनेट पैकेटिंग पे ही चलता है, ठीक है। तो ठीक है, आरपानेट एक ऐसा पहला ऑपरेशनल पैकेट स्विचिंग नेटवर्क था जिसको बनाया था आरपा ने। आरपा एक कंपनी थी जिसका आज नाम है डारपा। इस आरपानेट ने क्या किया? इस आरपानेट ने जोड़ा, नेटवर्क बनाया, जोड़ा दो यूनिवर्सिटीज को, दो यूनिवर्सिटीज के डिवाइसेस को, दो यूनिवर्सिटीज के कंप्यूटर नेटवर्क्स को। आप देखो, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया जो कि लॉस एंजल्स में है और यूनिवर्सिटी ऑफ आटा जो कि साल्ट लेक में है। अब ये याद रखना, साल्ट लेक भी सिटी है, लॉस एंजल्स भी सिटी है। साल्ट लेक भी सिटी है, कहां पे? ओटा में। ओटा क्या है? स्टेट एक है। लॉस एंजलिस भी सिटी है, कहां पे? कैलिफोर्निया की। आप इस बात को जानो कि आरपानेट ने जोड़ा नेटवर्क्स को। यहां पे यूनिवर्सिटी में कुछ नेटवर्क था, नेटवर्क था, इन नेटवर्क्स को आरपानेट ने जोड़ा। दो यूनिवर्सिटीज के नेटवर्क्स को आरपानेट ने जोड़ा। एक यूनिवर्सिटी है university of California Los Angeles. Los Angeles है लार्जेस्ट सिटी कैलिफोर्निया की। कैलिफोर्निया क्या है? वो है एक स्टेट, स्टेट, स्टेट यूएसए की। यूएसए कंट्री है ना, ओके। इसी तरह जिससे जिसके साथ इसको जोड़ा गया, यूनिवर्सिटी ऑफ अटा कहां पे है? साल्ट लेक पे। साल्ट लेक क्या है? लेक तो है, लेकिन साल्ट लेक क्या है? सिटी है। साल्ट लेक एक सिटी है, कहां पे? ओटा में। ओटा क्या है? स्टेट है, किसके अंडर? यूएसए के अंडर। तो याद रखना, ओटा यूएसए में जो स्टेट है उसी ओटा में सिटी एक है साल्ट लेक, वहां पे है यूनिवर्सिटी ऑफ अटा। ओके, इन्हीं दो को आपस में जोड़ा गया और ट्रांसफॉर्म कम्युनिकेट कराया गया और इंटरनेट बिछाया गया। अब यहां तक तो ठीक है, ये याद रखना आप कि आरपानेट पहले पहले डिफेंस के लिए इस्तेमाल होता था, फर्स्ट डिफेंस, लेकिन बाद में आरपानेट रिसर्च के लिए इस्तेमाल होना स्टार्ट हुआ। लेकिन हां, प्राइवेट नहीं हुआ, बिजनेस के लिए अभी नहीं हुआ, प्रॉफिट तो अभी नहीं हो रहा था इंटरनेट से। पहले डिफेंस के लिए आरपानेट चला, फिर लेटर पार्ट में आरपानेट रिसर्च के लिए भी आरपानेट को इस्तेमाल किया गया, ठीक है। उसके बाद 1985, देखो आरपानेट चल ही रहा है, 1990 में क्लोज हुआ, लेकिन 1985 में एक दूसरा नेटवर्क आया जिसको बोलते हैं एनएसएफ नेट। कौन सी कंपनी ने बनाया इसको? National Science Foundation. National Science Foundation एक कंपनी है, यूएसए के अंदर ये सब है। तो नेशनल साइंस फाउंडेशन ने एक नेटवर्क बनाया, उस नेटवर्क का नाम पड़ा एनएसएफ नेट। जैसे आरपा ने एक नेटवर्क बनाया, उसका नाम पड़ा आरपा नेट, उसी तरह एनएसएफ ने एक नेटवर्क बनाया जिसका नाम पड़ा एनएसएफ नेट। ओके, यहां तक ठीक है। ये भी एक फेडरल एजेंसी है, गवर्नमेंट एजेंसी है, ये प्राइवेट एजेंसी नहीं है। ये बिजनेस के लिए नहीं होती थी पहले, ये होती थी रिसर्च के लिए और डिफेंस के लिए, दोनों के दोनों। इसीलिए तो बंद हुए ना। कब तक फ्री में चलेगा, फ्री में कब तक काम चलेगा? ओके, अब 1985 में ये स्टार्ट हुआ और ये भी बंद हुआ 1995 में। डिकमीशन मतलब क्लोज हुआ। 1969 में आया, बंद कब हुआ, क्लोज कब हुआ आर्पानेट, और क्लोज कब हुआ एनएसएफ नेट, ये याद रख लेना आप। 1995 में क्लोज हुआ, डिकमीशन मतलब क्लोज हुआ। एनएसएफ नेट जो है उस नेट के अंदर क्या था, क्या था, क्या था, पांच यूनिवर्सिटीज को जोड़ा गया था। वहां पे ऊपर तो दो ही यूनिवर्सिटीज है, यहां पे ये ज्यादा एडवांस्ड था, ज्यादा कैपेबल था, ज्यादा स्पीड थी, आरपानेट से ज्यादा स्पीड थी इसकी, आरपानेट से ज्यादा कैपेबल, ज्यादा एडवांस्ड था ये ये वाला एनएसएफ नेट। तो एनएसएफ नेट पांच यूनिवर्सिटीज के के दरमियान कम्युनिकेशन को बिछाया गया इंटरनेट के जरिए, पांच यूनिवर्सिटीज को कम्युनिकेट कराया गया एनएसएफ नेट में। कौन कौन सी? Princeton, California University, Illinois University, Cornell University और फिर मेलन एंड पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटीज। ठीक है, एक दो तीन चार पांच, पांच यूनिवर्सिटीज को आपस में कम्युनिकेट कराया किस नेटवर्क ने? NSF net. यहां पे आरपीनेट में दो यूनिवर्सिटीज का नाम आपको कंफर्म याद रखना है। यहां पे आप याद रखो या ना रखो, वैसे तीस मार्क्स है, याद रखो क्योंकि कहीं से भी सवाल आ सकता है। अब आगे हम चलेंगे, आगे हम चलेंगे। ये दोनों के दोनों, ऐसा नहीं कि सिर्फ एनएसएफ नेट खराब हुआ तो बंद किया गया, ना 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 ना, दोनों के दोनों बंद हुए। दोनों के दोनों में कुछ प्रॉब्लम थी। क्या? सिर्फ गवर्नमेंट मतलब फेडरल एंड एकेडमिक रिसर्च के लिए ये इस्तेमाल होता था, कॉमर्स के लिए इसको इस्तेमाल किया ही नहीं, प्राइवेट बिजनेस के लिए इसको इस्तेमाल किया ही नहीं, तो इसीलिए नुकसान ही नुकसान हुआ। अब यह भी याद रखना, आरपानेट को एनएसएफ के साथ जोड़ा गया और बाकी छोटे छोटे नेटवर्क्स की भी बने थे। इनके बंद होने से पहले मैं बात कर रहा हूं, इनके बंद होने से पहले मैं बात कर रहा हूं। आरपानेट को एनएसएफ के साथ जोड़ा गया और कुछ प्राइवेट नेटवर्क्स थे, बाकी प्राइवेट नेटवर्क्स भी बहुत तेजी से बन गए, बाकी प्राइवेट बाकी प्राइवेट नेटवर्क्स भी बहुत बहुत तेजी से बन गए। मैं बहुत बीमार हूं आज यार, ओ क्या हो गया। बाकी प्राइवेट नेटवर्क्स भी बहुत तेजी से बन गए और इन सभी नेटवर्क्स को जोड़ा गया और इंटरनेट वजूद में आया। फिर आरपानेट खत्म हुआ कुछ टाइम के बाद, एनएसएफ कुछ टाइम के बाद बंद हुआ, लेकिन वो ट्रांसफॉर्म हो गए थे बाकी नेटवर्क्स में, तो इंटरनेट वजूद में आया। तो इंटरनेट जब वजूद में आया, नेक्स्ट लेक्चर में इस इंटरनेट को हम खत्म करेंगे। Okay bye.